दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हो कि आप कैसे आपके Vivo Y100 स्मार्टफोन के अंदर LED नोटिफिकेशन इनेबल कर सकते हो यह काफी नेंस कर देता है आपके स्मार्टफोन के लुक को और यह काफी जबरदस लगता है देखने में जब भी आपको कोई नोटिफिकेशन आएगा या फिर कोई मैसेज आता है या फिर आप आपका स्मार्टफोन चार्जिंग को लगाऊगे तो यह गलोग करने वाला है और यह काफी जबरदस लगता है देखने में इसके अंदर काफी सारे कलर्स भी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाते जो कलर चाहिए वो यहाँ पर आप सिंप्ली इनेबल कर सकते हो तो दोस्तो इसी प्रकार का मोबाइल रिलेटेड कॉंटेंट डेली अप्लोड हो तरहते है अमरे चैनल पर तो लाइक शेयर सस्क्राइब कर लिज़ अमरे चैनल को स्टार्ट कर लेते हैं अमरे यह बेतरिन स दोस्तों जसे आप ऑपन करते हों ऐसा चैनल पर सापके सामने हो जाता है इसके बाद वСबीत हों इसको यहाँ पर आपको कैसे इंसल करना और ऋप सबसे हो आपको ौसरफ में देखने मिल जाए दोस्तों आपको सबसे पहले main settings के अंदर चले जाना है और यहाँ पर required permission के उपर click करके individual light controller के उपर click करना है तो दोस्तों यहाँ पर आपको कई सारे phone में अलग-अलग तरह के settings मिल जाएगे दोस्तों यहाँ पर जाना है आपको और यहाँ पर age इसको on करके यहाँ पर allow करके back चले जाना है दोस्तों इसके बाद आपको simply back चले जाना है और यहाँ पर आपको notification access दे देना है इसको enable करके इसको enable कर देना है यहाँ पर allow कर देना है तो दोस्तो इसके बाद आपको simply नीचे चले जाना है और save के ओपर click करके first number के option पर click कर देना है सो दोस्तो इसके बाद आपको simply back चले जाना है और app settings के अंदर चले जाना है app settings के अंदर जैसे ही जाते हूँ यहाँ पर first number के option पर click करना है सो दोस्तो आपको कब चाहिए notification आती ही तब चाहिए charging के वक चाहिए calling के वक चाहिए music सुनते वक कही पर भी आप select कर सकते हूँ यहाँ पर मैं simply notification के वक कर लेता हूँ इसको और यहाँ पर allow कर देंगे दोस्तो इसको और back चले जाएंगे तो दोस्तो यहाँ पर allow करके यहाँ पर back बटन आपको click करके ok कर देना है तो दोस्तो यहाँ पर आपको allow कर देना है तो दोस्तो यहाँ पर यह पुछ रहे आपको screen off चाहिए, on चाहिए, यहाँ पर हम simply third wall option क्लिक कर देंगे, जो कि यह on off दोनों भी चाहिए, तो दोस्तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है उसके बाद, save के option पर click करना है और first number के option पर click कर देना है, तो दोस्तो यहाँ प इसके बाद आपको simply back चले जाना है और lightning settings के अंदर चले जाना है, तो दोस्तो यहाँ पर आपको simply enable कर देना है, उसके बाद यहाँ पर आपको enable notch support के उपर click करके adjust manually के उपर click करना है, तो दोस्तो यहाँ पर आपकी V notch होगी, तो V कर सकते हो, आप मेरी यहाँ पर view notch है, तो मै मैं simply यहाँ पर यू कर लेता हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आगर आपको setting थोड़ी change करने होगी तो वो भी आप simply कर सकते हो सो दोस्तों इसके बाद आपको सबसे पहले thickness बढ़ा लेनी है यहाँ पर मैं simply thickness बढ़ा लेता हूँ को simply कुछ भी नहीं करना है उसके बाद नीचे चले जाना है यहां पर हम simply देख सकते हो आपको कई सरे option देखने के लिए मिल जाते हैं इसमें से आपको follow के उपर क्लिक करना है यहां पर जैसे में कर रहा हूं वहां वैसी आपको simply करना है इसके बाद दोस्तो lightning mode में आपको हो जाती है तो यह उसके बंद हो जाएगा तो यहां पर आपको continuously चाहिए तो वह भी continuously भी रख सकते हो तो दोस्तों यहां से आप नीचे चले जाएंगे रेड से blue green yellow तो वह भी आप simply अगर आपको कौन सा भी color पसना आता है तो वह simply आप रख सकते हो तो दोस्तों अगर आपको two color रखने होगे तो वह भी आप simply रख सकते हो तो तो एहां पर देख सकते हो जो हमारे three color से वह बिनेवल हो चुके तो दोस्तो यहाँ पर मैं rainbow style select कर लेता हूँ बहुत ही बढ़िया दिखता है दोस्तो यहाँ पर देख सकते हो आप rainbow style काफी बढ़िया दिखता है यहाँ पर देख सकते हो दोस्तो काफी अच्छा लगता है rainbow style देखने के लिए spectrum भी दिखा दू दोस्तो आपको मैं यहाँ पर spectrum भी बहुत ही बढ़िया लगता है और one color, two color, three color भी बहुत अच्छे लगते हैं अगर आप choose करते हो तो तो दोस्तो यहाँ पर भी देख सकते हो आप बहुत ही अच्छे लग रहें तो दोस्तो यहाँ पर हम simply rainbow style क्लिक कर लेंगे यहाँ पर select कर लेते हैं दोस्तो rainbow style rainbow style select करने के बाद आपको simply नीचे चले जाना है अगर आपको speed बढ़ाने होगी तो आप simply यहाँ पर speed भी बढ़ा सकते हो अगर आपको यहाँ पर glow करना होगा तो simply एसा दिखेगा दोस्तो dash dash करना होगा तो यहाँ पर एसा दिखेगा डेश इतने अच्छी नहीं लगती दो दोस्तों आप rainbow style या नॉर्मल रखिए या फिर glow करिए glow भी अच्छा दिखता है तो दोस्तों इसके बाद आपको save के उपर क्लिक करके first number के option पर क्लिक करना है यहाँ पर थोड़ी से add दिखाई जाएगी उसके बाद यह फ्री में save हो जाएगा तो दोस्तों आप इसी प्रकार से LED नोट्विकेशन इनेबल कर सकते हो आपके फोन में अगर आपको यह app इंस्टॉल करनी होगी तो सबसे बेले आपको प्ले स्टोर के अंदर चले जाना है और यहाँ पर आपको simply search कर लेना है always on age always on age जैसे आप सर्च करते हो इसा interface आपके सामने open हो जाता है जो first number का app आपको दिख रहा है उसे आपको simply install कर लेना है और वो सारी process इसके अंदर आप simply कर सकते हो जो मैंने process आपको सीखाई है सो दोस्तों मिलते हैं अगली उडियो में तब तक के लिए बाई